Hi everyone, Kashish Jain this side all the way from PK Makeup Studio. आज की वीडियो में मैं आपको सिखाने वाली हूँ ये ग्लैम मेकअप लुक जो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं। उसके साथ ही साथ बहुत टाइम से मेरे चैनल पे कमेंट आ रही थी कि मैम हम जब मेकअप करते हैं ना तब तो हमारा मेकअप बहुत अच्छा लगता है, लेकिन कुछ घंटों के बाद हमारा मेकअप जो है वो काला पड़ जाता है। अगर आपके साथ भी ऐसा हो रहा है तो ये वीडियो पूरी देखिएगा, क्योंकि आपको इस वीडियो में इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन 100% मिल जाने वाला है। उसके साथ ही साथ एक सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि इस वीडियो में मैं आप सभी की एग्जाम लेने वाली हूँ, ताकि मुझे ये पता चले कि आप लोग होमवर्क यानी कि प्रैक्टिस कर रहे हो या नहीं। सो एग्जाम में क्या टास्क आने वाला है वो वीडियो के आगे आपको पता चलता चलेगा। देखते हैं आप में से कितने लोग ये टास्क कर पाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। अगर आपने अभी तक भी मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं की तो पहले से प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए, और वीडियो तो पसंद आने वाला ही है तो अभी से लाइक कर दो। सो, जैसे कि आपने देखा मॉडल की जो स्किन है, पहले मैं बता दूं मेरी क्लाइंट की जो स्किन है वो है कॉम्बिनेशन ऑयली स्किन। सबसे पहले मैंने क्या किया, फेस को क्लीन किया था। अगर आप चाहते हो आपका मेकअप जो है काला ना पड़े तो सबसे पहली बात यह है कि आपका फेस प्रॉपर क्लीन होना चाहिए। देन आप कोई भी रोज़ वाटर या टोनर यूज़ कर सकते हो। तीसरा स्टेप, आपको एक बहुत अच्छा मॉइस्चराइजर अप्लाई करना है। अगर आपकी स्किन बहुत ऑयली है तो जेल बेस यूज़ करें, अगर आपकी स्किन ड्राई है तो क्रीम बेस यूज़ करें। चौथा स्टेप, आपको एक बहुत ही अच्छा प्राइमर यूज़ करना है। प्राइमर ही एक ऐसा प्रोडक्ट है जिससे आपका मेकअप, आपका जो फाउंडेशन है वो लॉन्ग टाइम तक टिका रहेगा। तो एक अच्छा प्राइमर होना बहुत ज़रूरी है। अगर आपको प्राइमर के ऊपर वीडियो देखनी है तो मेरी पिछली वीडियो है, पीछे मैंने बहुत सारी वीडियोस अपडेट की है जिसमें मैंने प्राइमर के बारे में बताया, तो वीडियो ज़रूर देखिएगा। देन हमारा स्टेप आता है कंसीलिंग का। सबसे बड़ी गलती होती है कंसीलिंग में। हम क्या करते हैं, कंसीलर लगा देते हैं स्किन से एक टोन या दो टोन फेयर। याद रहे जब भी आपको कोई भी प्रॉब्लम को कवर अप करना हो आपको स्किन से एक टोन डार्क या नेचुरल शेड का कंसीलर लेना है। जैसे ही आपका कंसीलिंग अगर प्रॉपर हो जाएगा तो आपका जो मेकअप है कभी भी काला नहीं पड़ेगा। दूसरी चीज़, अब आपको फाउंडेशन यूज़ करना है। अगर आपका कंसीलिंग प्रॉपर है तो आप फाउंडेशन में आपसे थोड़ा सा फेयर शेड भी यूज़ कर सकते हैं या आप नेचुरल शेड भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने चार्लेट टिलबरी का नंबर सिक्स यूज़ किया है। अब सबसे बड़ी चीज़, जिस एग्जाम के बारे में मैं बात कर रही थी उसका टास्क बताने की बारी आ गई है। तो टास्क ये है कि जो लुक मैं अभी यहाँ पे स्क्रीन पे रिक्रि-, जो क्रिएट कर रही हूँ वो लुक आपको रिक्रिएट करना है और इंस्टाग्राम पे मुझे मेंशन करके, मुझे यानी kashishjain613 मेंशन करके अपलोड करना है। बाकी की डिटेल्स नीचे डिस्क्रिप्शन में है, तो अगर आप ये एग्जाम में पार्टिसिपेट कर रहे हो तो डिस्क्रिप्शन रीड करना मत भूलना, डिस्क्रिप्शन पढ़ लो, ठीक है। एंड एक और चीज़, आप में से कितने लोग एग्जाम देने वाले हो वो कमेंट करो अभी के अभी कि यस मैम मैं एग्जाम देने वाली हूँ और मैं मेरा हंड्रेड परसेंट दूंगी। अगर आप जैसे ये कमेंट करोगे ना, एक मन में मोटिवेशन आ जाएगा, नहीं भाई ये तो करके ही दिखाना है, कुछ भी हो जाए। और एक और चीज़, अगर आप लोगों के पास प्रोडक्ट्स कम है या कुछ प्रोडक्ट्स नहीं है तो भी करो यार, हार क्यों माननी है, राइट। चलिए अब मेकअप पे आ जाते हैं वापस।
उसके बाद जैसे कि आपने देखा थोड़ा सा फेस हाईलाइटिंग मैंने किया। फेस हाईलाइटिंग आपको तभी करना है जब आपको लग रहा है कि और मेकअप दिखाना है या और हाईलाइट करना है या थोड़ा सा फेयर चाहिए, तब फेस हाईलाइटिंग करो। देन यहाँ पे मैं कॉन्टोर कर रही हूँ। कॉन्टोर करना बड़ा ही ज़रूरी है मेकअप में, क्योंकि उसी से एक फेस पे स्ट्रक्चर आता है। तो कॉन्टोर मैंने एक पाउडर प्रोडक्ट से किया हुआ है, आप कोई भी पाउडर ब्राउन्जर यूज़ कर सकते हैं। Then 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 loose powder जो सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप है जिससे आपका मेकअप लॉन्ग लास्टिंग रहे। प्लस अगर आप चाहते हो कि आपका जो मेकअप है उसमें क्रीज नहीं आए तो लूज पाउडर लगाना बहुत ज़रूरी है। यहाँ पे मैंने लॉरा मर्सी का लूज पाउडर यूज़ किया है। एंड बताओ आपको बेस मेकअप कैसा लगा, आप स्क्रीन पे देख सकते हो कितना अमेजिंग जो है हमारा बेस मेकअप हुआ है। अब आपको भी पता है अगर आप भी ऐसा बेस मेकअप करना चाहते हो तो आपको क्या क्या स्टेप्स याद रखने और क्या क्या अच्छे से करना है। देन हाईलाइटर तो लगाना ही पड़ेगा, वो भी अच्छे से बहुत सारा, क्योंकि हमने क्रिएट किया है ग्लैम मेकअप लुक। आप लोग देख सकते हो मैंने काफ़ी सॉलिड हाईलाइटर यूज़ किया है। अब हम आ चुके हैं आई मेकअप के ऊपर, जो आपको बहुत ही अच्छे से ध्यान दे के सीखना है क्योंकि आप सब ये एग्जाम में करने वाले हो। एंड एक और चीज़, जब आप एग्जाम के लिए प्रिपेयर हो रहे हो तो आप ये वीडियो खोल के अगर आप मेकअप करोगे तो आपका जो मेकअप है वो और भी ज़्यादा अच्छा होगा, जिससे आप कोई भी स्टेप नहीं भूलोगे। सो, जैसे कि आपने देखा मैंने आईब्रो डिफाइनिंग की सबसे पहले, उसके बाद लोअर लैश लाइन पे हमने व्हाइट काजल लगाया है एंड ब्लैक कलर का इंग्लॉट जेल लाइनर लगाया है जिसे मैं पूरा स्मच कर रही हूँ मरून कलर के आई शेडो से। एंड उसके बाद थोड़ा सा मैंने लाइट ब्राउन यूज़ किया। आप में से कोई बता सकता है, हमेशा तो हम ऊपर का आई मेकअप पहले करते हैं, आज मैंने लोअर लैश लाइन का आई मेकअप पहले किया है, तो ऐसा मैंने क्यों किया है? कोई बता सकता है तो कमेंट करना, देखते हैं आप में से कितने लोग इसका आंसर दे सकते हो। सो, जो आई गेस मुझे काफ़ी टाइम से मुझे जानते होंगे, शायद उन्हें पता होगा कि मैं लोअर लैश लाइन पहले क्यों करती हूँ, क्योंकि मैंने ये ऑलरेडी भी किसी वीडियो में बताया हुआ था। तो सेम इस तरह भी मैं कर रही हूँ, इंग्लॉट का जेल लाइनर लगाया एंड उसको मरून से मर्ज किया और लाइट ब्राउन से मर्ज किया है। वेल, ये जो एग्ज़ाम होने वाली है उसमें तीन winners भी होने वाले हैं। उन तीन winners को मिलने वाला है ये वाला WHITE BASE जो मैं अभी आंखों पे लगा रही हूँ ना, वो वाला WHITE BASE तीन लकी winners को मिलेगा और वो winners डिसाइड होंगे 20 अक्टूबर को। मेरे इंस्टाग्राम स्टोरी पे मैं वो तीनों winners के नाम डालने वाली हूँ। तो गुड लक गाइस, अच्छे से करना और बस करते रहो। सो, ये WHITE BASE मैंने अप्लाई किया है, उसे अच्छे से मैं क्या कर रही हूँ, ब्लेंड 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 यानी कि सेट कर रही हूँ। फिर हम हमारा आई मेकअप शुरू करते हैं किसी भी लाइट कलर के आई शेडो के साथ। मैंने यहाँ पे लाइट ब्राउन कलर ले लिया है, दोनों तरफ मैंने लाइट ब्राउन कलर यूज़ किया है। उसके बाद आप कोई भी डार्क कलर ले सकते हो। डार्क कलर लेना इसलिए ज़रूरी है ताकि आपकी आंखों में डेप्थ आए, आपकी आंखें जो है थोड़ी बड़ी दिखे। तो मैंने लिया है डार्क ब्राउन कलर आंखों को डेप्थ देने के लिए। सो, इस तरह से दोनों आंखों पे हम डार्क ब्राउन यूज़ करेंगे और आपको पता ही चल गया कि डार्क ब्राउन क्यों यूज़ करना है। वेल, अगर आप चाहते हो कि मैं और किसी प्रॉब्लम पे वीडियो बनाऊं, जैसे आज के वीडियो में हमने देखा कि मेकअप काला ना पड़े उसके लिए क्या करना है, उसका सॉल्यूशन मैंने आपको दिया। अगर आप चाहते हो कि आपको किसी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन चाहिए तो कमेंट करना, आपकी प्रॉब्लम उसके सॉल्यूशन पे वीडियो बनाना मेरा काम है, तो मैं बिल्कुल कोशिश करूँगी इसकी।
फिर मैंने यहाँ पे यूज़ किया इंग्लॉट का ब्लैक जेल आई लाइनर उसे मैंने आई बॉल पे अप्लाई किया और उसे अच्छे से ऐसे स्मच करी हूँ ताकि जो जेल लाइनर है वो चिपक ना जाए। उसके बाद मैंने मरून कलर का आई शेडो यहाँ पे अप्लाई कर दिया है और मरून आने के बाद आप लोग लुक देख सकते हो। मरून मैंने इसलिए यूज़ किया क्योंकि मेरी मॉडल का जो आउटफिट का कलर है वो मरून है। अगर आप फोटो देखना चाहते हो तो मेरे इंस्टाग्राम पे मिल जाएगा। और गाइज अगर आप और भी हमारे साथ मेकअप सीखना चाहते हो ऑनलाइन या ऑफलाइन, तो दोनों क्लासेस भी हमारे पास अवेलेबल है। उसके रजिस्ट्रेशन के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक है। वैसे 200 वाली ONLINE CLASS के बारे में आपको पता है या नहीं, अगर नहीं पता है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उस पर टैप ज़रूर करना। फिर थोड़ा सा ब्रोबन हाईलाइटर मैंने अप्लाई कर दिया है एंड यहाँ पे आता है बेस्ट पार्ट। यहाँ पे मैं अप्लाई कर रही हूँ क्वीन डायमंड पिगमेंट और उसके बाद आप लुक देख सकते हो क्या फैंटास्टिक लुक आया आई मेकअप का। सो, अगर आपके पास ये क्वीन डायमंड पिगमेंट नहीं है तो आप प्रेस ग्लिटर या कुछ भी पिगमेंट रखा हो आप वो लगा सकते हो। देन यहाँ पे मस्कारा मैंने यूज़ किया है। याद रहे मस्कारा आपका वाटरप्रूफ होना चाहिए क्योंकि हमारी ब्राइड कभी रोती है या इमोशनल हो जाते हैं ना शादी में, तो वाटरप्रूफ मस्कारा होना बहुत ज़रूरी है। फिर बारी आती है लिपस्टिक की। आई मेकअप अभी बाकी है, बुरा नहीं हुआ है, पहले लिपस्टिक कर लेते हैं। सो, मैं लिपस्टिक में क्या कर रही हूँ, पहले ब्राउन कलर का बॉर्डर दे रही हूँ क्योंकि मैंने सोचा कि यार आई मेकअप अच्छा खासा लाउड है तो क्यों ना मैं न्यूड लिपस्टिक के साथ जाऊँ, तो हम वही करेंगे। देन लैशेस के बिना तो आप सभी जानते हैं आई मेकअप अधूरा है और लैशेस के बाद आप एक चेंज लुक देख सकते हो। तो याद रहे जब भी आपको आई मेकअप अट्रैक्टिव बनाना हो ना तो आई लैशेस ज़रूर यूज़ करें। फिर मैंने न्यूड लिपस्टिक को इस लुक को कंप्लीट किया है। न्यूड लिपस्टिक के बाद ये लुक और भी सटल, सोबर और बहुत ही अच्छा लग रहा है। एंड आप लोगों को कैसा लगा ये लुक मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। एंड अगर अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो किसी का भी बिना वेट किए जल्दी से मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दो एंड वीडियो को लाइक करना मत भूलना। एंड एग्जाम्स जो मैंने आपको रखी है उसके रिजल्ट्स के लिए मैं वेट करूँगी, आपकी रिक्रिएशन के लिए मैं वेट करूँगी। सो अभी से लग जाओ काम पे। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे इससे भी अच्छी वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय एवरीबॉडी।